सुप्रभात साथियों, गुड मॉर्निंग एवरीवन। साथियों, मैं दर्शन Mannat Group से आज हम आए हैं sector 22 डी के पार्क में, ताकि 22 डी के इस क्षेत्र में आने वाली अपकमिंग स्कीम के बारे में आपको जानकारी दे सकें। yamuna expressway authority आने वाले कुछ ही दिनों में एक स्कीम लेकर आ रहा है। जी बिल्कुल, ये वह रेजिडेंशियल स्कीम है जिसमें 2000 प्लॉट्स की scheme yamuna expressway authority launch करेगा। आने वाले कुछ ही दिनों में ये स्कीम आ जाएगी। साथियों, इस स्कीम में सबसे बड़ी खुशखबरी की बात यह है, इससे पहले जो स्कीम्स आई हैं रेजिडेंशियल की, उसमें वन टाइम पेमेंट करने वाले ग्राहकों को इस स्कीम के बारे में बात करते हुए सबसे पहले मैं बताना चाहता हूं, यहाँ पिछले बार जो स्कीम आई है, जैसे अभी कुछ समय पहले 477 प्लॉट्स की स्कीम yamuna expressway authority लेकर आया था, उसमें वन टाइम पेमेंट करने वाले जो निवेशक थे उनको प्रायोरिटी दी गई थी। लेकिन इस स्कीम की खास बात यह है, यहाँ 2000 प्लॉट्स का ड्रॉ होने वाला है। ये स्कीम निकलेगी, उसमें बेहतर और अच्छी खुशखबरी ये है कि जो निवेशक किश्तों में पेमेंट करना चाहते हैं उनके लिए भी इसमें ऑप्शन रखा जाएगा। जी बिल्कुल, इस विकल्प के साथ अब हर वह व्यक्ति जो यहाँ प्लॉट लेना चाहता है, निवेश करना चाहता है, वो निवेश करके प्लॉट प्राप्त कर सकता है। साथियों, साथ ही साथ अगर बात करें यहाँ के प्लॉटिंग एरिया की, ये स्कीम कई जगह, मतलब yamuna expressway authority कई जगह इसमें निकले हुए प्लॉट्स को लगाएगी। जैसे बात करें sector बाईस डी में आज हम आए हैं, साथ ही साथ sector 17 में भी कुछ प्लॉट्स लगाए जाएंगे। साथियों, 2 से 3 जगह ये प्लॉट्स लगाए जाएंगे। इसमें सबसे छोटा प्लॉट 90 मीटर का रहेगा, साथ ही साथ 400 मीटर तक के साइज, यानी इसमें कई साइज को देते हुए 90 मीटर से 400 मीटर तक का प्लॉट स्कीम में रखा जाएगा। साथियों, 2000 प्लॉट्स की स्कीम के साथ साथ बाकी अदर प्रोजेक्ट भी यहाँ आए दिन नए सिरे से विकास कार्यों को आगे बढ़ा रहे हैं। अगर बात करें yamuna expressway authority की, जी बिल्कुल, हमारे पीछे आप देख सकते हैं yamuna expressway authority का साइट ऑफिस है। ये प्लानिंग डिपार्टमेंट का साइट ऑफिस है। इससे यहाँ शिफ्ट कर दिया गया है क्योंकि आए दिन अलॉटीज को जो yamuna expressway authority का हेड ऑफिस है, डॉक्यूमेंटेशन के लिए भी वहाँ जाना पड़ता था, उनकी भागदौड़ कम हो सके, इसलिए yamuna expressway authority ने ये नया ऑफिस बनाया है। यहाँ ऑफिस होने के बाद काफी बड़ी मात्रा में अलॉटीज को फायदा हुआ है। अब डॉक्यूमेंटेशन के लिए उन्हें इधर-उधर नहीं भागना पड़ता, सारी भागदौड़ को खत्म कर दिया गया है। ये हर उस अलॉटी के लिए खुशखबरी की बात है जो डॉक्यूमेंटेशन कराने के लिए बार-बार yamuna expressway authority के हेड ऑफिस जाया करते थे। अगर बात करें यहाँ से एक्सप्रेसवे, मतलब जहाँ जिस पोजीशन पे अब हम खड़े हैं 22 डी को लेके, यहाँ से अप्रोक्स लगभग 10 से 12 किलोमीटर की दूरी पर yamuna expressway authority का हेड ऑफिस है।
साथियों, साथ ही साथ यहाँ हेड, यहाँ ऑफिस शिफ्ट होने से बहुत सारी चीज़ों में बदलाव हुआ है। अगर डॉक्यूमेंटेशन से संबंधित कोई भी जानकारी, कोई वेरिफिकेशन, कोई इंक्वायरी या कोई किसी प्रकार का पोजीशन सर्टिफिकेट या किसी भी बात को लेके अलॉटमेंट से रिलेटेड कोई भी डॉक्यूमेंटेशन आप करना चाहते हैं, आप इस ऑफिस में यहीं आके अपनी वो कागजी कार्रवाई पूरी कर सकते हैं। साथियों, आने वाली स्कीम से संबंधित जानकारी देने के लिए हम yamuna expressway authority के हर उस क्षेत्र में जाकर आपको ग्राउंड रिपोर्ट देना चाहते हैं जहां ये 2000 स्कीम, 2000 प्लॉट्स की जो स्कीम के प्लॉट्स लगाए जाएंगे। जी बिल्कुल, आप देख सकते हैं sector 17 के A B and C block का रास्ता यहीं से होके जाता है। साथियों, sector 17 में हम मौजूद हैं। यहाँ पर 2000 जो प्लॉट्स अलॉट किए जाएंगे उसमें से कुछ प्लॉट्स यहाँ भी स्थापित किए जाएंगे, यहाँ लगाए जाएंगे। अगर बात करें जैसे हमने बताया 22 डी के विषय में, वहाँ भी कुछ प्लॉट्स लगाए जाएंगे, यानी अलग-अलग जगह 2 से 3 जगह उन प्लॉट्स को लगाया जाएगा। साथियों, इस स्कीम से संबंधित आप फॉर्म भरने से लेके, आप अगर चाहते हैं कि हम आपकी फॉर्म भरने में मदद करें, आप बिल्कुल हमसे संपर्क कर सकते हैं। या स्कीम से संबंधित कोई और जानकारी चाहते हैं, आप नीचे दिए गए नंबर पर संपर्क करके भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आप फॉर्म भरने में कोई समस्या अगर फेस करते हैं, आप हमसे उसके विषय में भी जानकारी ले सकते हैं, या हमारी वेबसाइट W W W dot Mannat group of real estate dot com पर भी लॉगिन कर सकते हैं। हमसे जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। जय हिंद साथियों।